नमस्कार प्यारे बच्चों, lakshman classes में आपका स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 10 का गणित और प्रश्नावली हो रही है 1.2। तो आज हम क्वेश्चन solve krege Question No. 6। ठीक है प्यारे बच्चों, देखिए Question No. 6 क्या बोलता है, व्याख्या कीजिए कि सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह और सात गुणे छः, सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक प्लस पाँच भाज्य संख्याएं क्यों हैं। हमें बताना है कि ये भाज्य संख्याएं क्यों हैं। तो सबसे पहले हमें ये जानना आवश्यक है कि भाज्य संख्याएं और अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं। ठीक है, उसके बाद हम इस क्वेश्चन को solve krege. तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम भाज्य संख्याओं की बात करते हैं। ठीक है, उसके बाद इसके हल की बात हम करेंगे। तो कुछ बेसिक जानकारियां हैं वो आपको पता होनी चाहिए, शायद आपको पता भी होंगी। तो देखिए भाज्य संख्याएं क्या होती हैं, तो मैं आपको इधर समझा देता हूँ साइड से। देखो, we know that, हम जानते हैं कि, अ, जो देखो अभाज्य संख्याएं होती हैं वो क्या होती हैं। हम जानते हैं कि जो अभाज्य संख्याएं होती हैं वो क्या होती हैं। देखो जो अभाज्य संख्याएं होती हैं, अ, ये वो संख्याएं होती हैं जो अपने आप से ही डिवाइड होती हैं या विभाजित होती हैं और एक से होती हैं और किसी से नहीं होती। ठीक है ना। तो जैसे कि वे संख्याएं, वे संख्याएं जो केवल एक, एक एवं स्वयं से विभाजित होती हैं, अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है ना। तो स्वयं से विभाजित होने वाली, अ, जैसे कि जो अभाज्य संख्याएं हैं वो देखो, देखो 3 है, पाँच, तीन, पाँच, सात, दो, ये सब क्या हैं? अभाज्य संख्याएं हैं, क्योंकि ये संख्याएं अपने आप से ही कट सकती हैं और किसी से डिवाइड नहीं होंगी, ठीक है ना। जैसे तीन के अगर फैक्टर करें तो क्या आएगा, एक गुणे तीन, ठीक है ना, या हम लिख सकते हैं तीन गुणे एक, ठीक है। तो देखिए एक गुणे तीन या तीन गुणे एक, ये दो ही फैक्टर तो प्राप्त हो रहे हैं। अभाज्य संख्याओं में दो ही फैक्टर प्राप्त होते हैं, एक तो स्वयं और एक। तो ये तीन जो है या तो तीन से कटेगा या एक से कटेगा, ठीक है ना। तो इसको हम लिख सकते हैं पाँच गुणा एक, ठीक, इसको हम लिख सकते हैं सात गुणा एक, इसको हम लिख सकते हैं दो गुणा एक। तो ये जो पाँच है ये या तो पाँच से कटेगा या एक से कटेगा, किसी और से डिवाइड नहीं हो सकता। तो वे संख्याएं जो केवल एक एवं स्वयं से ही विभाजित होती हैं अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है ना। समझ में आ गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। तो उसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक गुणा पाँच, एक गुणा सात और एक गुणा दो, ठीक है। अगर हम दो को काटेंगे तो दो डिवाइड होगा, देखो या तो एक से होगा, ठीक है, एक दूनी दो होता है, ठीक है, या दो कटेगा दो से तो एक आएगा, ठीक है। कहने वाला जो दो संख्या जो है, ये दो संख्या जो है ये या तो दो से ही कटेगी या एक से कटेगी, ठीक है ना। तो उसके दो ही फैक्टर प्राप्त होंगे अभाज्य संख्या के। क्लियर। अब हम बात करते हैं भाज्य संख्या की। भाज्य कौन सी होती हैं, भाज्य संख्याओं की बात करते हैं। तो भाज्य संख्याएं वे होती हैं जो अपने आप से भी कट सकती हैं, एक से भी कट सकती हैं और किसी और से भी कट सकती हैं, ठीक है ना। तो विभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। उदाहरण के लिए देखो चार, छः, नौ, दस, ये अपने आप से कटेंगी, एक से कटेंगी और किसी और से भी डिवाइड हो सकती हैं। चार के फैक्टर करके देखते हैं, ठीक है। तो आता है दो दूनी चार गुणे एक, तो इसके फैक्टर कितने प्राप्त हुए देखो, आ, देखो दो प्राप्त हुआ और दो प्राप्त हुआ और एक प्राप्त हुआ, ठीक है ना। तो ये जो चार है ये दो से भी कट जाएगा, एक से भी कट जाएगा और चार से भी कट जाएगा। देखो चार को हम काटें, चार से भी कट रहा है तो स्वयं से कट रहा है, एक आ गया। चार को हम दो से काटें, दो दूनी चार, ठीक है ना। तो ये जो चार के फैक्टर कितने प्राप्त हुए, तीन, और इसमें अभाज्य में कितने प्राप्त हो रहे थे, दो। अब छः के फैक्टर करें तो कितना आएगा, दो तीन छः गुणे एक, ठीक है। और अगर हम नौ के करें तो तीन गुणे तीन गुणे एक, ठीक है। और अगर दस के करें तो दो पंजे दस गुणे एक। कहने का तात्पर्य यह है जो भाज्य संख्याएं हैं इसमें हम देख रहे हैं, इसमें जो गुणनखंड प्राप्त हो रहे हैं वो देखो तीन तीन टर्म के, चार चार टर्म के कितने भी प्राप्त हो सकते हैं, लेकिन अभाज्य में मात्र दो टर्म में ही गुणनखंड प्राप्त होंगे। जो अभाज्य संख्या है वो सिर्फ अपने आप से कटेंगी या एक से कटेंगी, जबकि ये देखो जो चार है ये अपने आप से कटेगी, एक से भी कटेगी, दो से भी कटेगी। ओके, समझ में आ गया भाज्य और अभाज्य क्या है। चलिए अब हम प्रश्न की तरफ आते हैं। देखिए प्रश्न बोलता है कि व्याख्या कीजिए कि सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह और ये संख्या भाज्य संख्याएं हैं, क्यों हैं। ध्यान दीजिए, अगर ये भाज्य संख्याएं होंगी तो इनके जो फैक्टर होंगे वो कितने होंगे, दो से अधिक होंगे, ठीक है ना। देखो ये फैक्टर हैं, देखो दो दो हैं, इनसे अधिक होंगे, ठीक है, तीन भी हो सकते हैं। देखिए अब हम देखते हैं। अच्छा देखो पहली संख्या, हल देखो पहली संख्या, तो पहली संख्या इसमें कौन सी है, पहली संख्या है सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह। तो यहाँ से हम देखो दोनों में तेरह तेरह है तो तेरह ले सकते हैं कॉमन, तो सात गुणे ग्यारह प्लस वन, क्लियर। उसके बाद यहाँ पे तेरह, यहाँ पे हम ले सकते हैं ग्यारह सत्ते सत्तर प्लस एक, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा तेरह गुणे ये हो जाएगा अठहत्तर, ठीक है। तो इसको हम ले सकते हैं तेरह गुणे अठहत्तर गुणे एक, तो ये होगी तुम्हारी पहली संख्या। तो पहली संख्या जो पहली संख्या है ये कैसी है, ये पहली संख्या भाज्य है क्योंकि इसमें गुणनखंड प्राप्त हो रहे हैं। जो यहाँ पे जो पहली संख्या है वो तेरह से भी डिवाइड हो जाएगी, अठहत्तर से भी हो जाएगी और एक से भी हो जाएगी। तो पहली संख्या कैसी हो गई, भाज्य संख्या हो गई, ठीक है ना। अतः अतः सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह कैसी है, एक भाज्य संख्या है, एक भाज्य संख्या है, क्योंकि क्योंकि इसके अभाज्य गुणनखंड, इसके अभाज्य गुणनखंड तेरह गुणे अठहत्तर गुणे एक हैं, ठीक है ना। या हम यह कह सकते हैं क्योंकि ये संख्या सा, ये संख्या तेरह अठहत्तर और एक से विभाजित हो जाती है, ठीक है, ऐसे हम कह सकते हैं। अर्थात पहली संख्या तेरह तेरह तेरह, अठहत्तर और एक से विभाजित हो जाती है, ऐसे भी कह सकते हो। ठीक है ना, समझ में आ गया होगा। चलो दूसरी संख्या चेक करते हैं हम। ठीक है, तो पहली संख्या हम बता चुके हैं, अब देखते हैं दूसरी संख्या। दूसरी संख्या दूसरी संख्या कितनी थी हमारी? सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक प्लस पाँच। इसमें देखो पाँच कॉमन आ रहा है, तो सात गुणे छः गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक प्लस एक। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, अब हम पाँच सौ कॉमन ले लिया है, इन सब की हम करेंगे मल्टीप्लाई। तो प्यारे बच्चों मैंने मल्टीप्लाई कर लिया, इसकी मल्टीप्लाई आ गई one zero zero eight plus one, तो जाएगा फाइव और मल्टीप्लाई ये जोड़ लेंगे तो वन ज़ीरो ज़ीरो नाइन। ठीक है, तो इसको हम ले सकते हैं five multiply one zero zero nine into one. तो ये हो गई दूसरी संख्या। तो दूसरी संख्या में साफ साफ दिखाई दे रही है कि दूसरी संख्या पाँच से भी डिवाइड हो जाएगी, वन ज़ीरो ज़ीरो नाइन से भी हो जाएगी और एक से भी हो जाएगी, इसलिए यह भाज्य संख्या होगी। अतः दूसरी संख्या अतः दूसरी संख्या पाँच, वन ज़ीरो ज़ीरो नाइन और एक से और एक से विभाजित हो जाती है। इसी कारण यह इसी कारण यह दूसरी संख्या दूसरी संख्या कौन सी है? सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक प्लस पाँच भाज्य संख्या होगी। तो प्यारे बच्चों, अगर हमारा पढ़ा हुआ आपको समझ में आता हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए और इसको सभी दोस्तों के पास शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही 10th class के सारे कोर्स के वीडियो लेके आते रहेंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, ओके बाय बाय।